Hello friends, आज का हमारा टॉपिक है कैसे हम एक Function में वैल्यू पास करते हैं Pointer की हेल्प से, यानी Pointer and function. जो Pointer होता है वो किसी भी Function के साथ किस प्रकार से बिहेव करता है, आज इस टॉपिक को हम देखते हैं सबसे पहले। और इसमें हमें करना क्या है, इस Pointer की हेल्प से हमें Function के अंदर क्या करना है, वैल्यू को पास करना है। जिसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको पूरे कोड को हम विजुलाइज करते हैं, फिर उसके बाद इसको हम क्या करेंगे, कोड करेंगे और उसको रन करके आपको दिखाएंगे कि किस प्रकार से ये वर्क कर रहा है। सबसे पहले क्या होता है, जब भी हम Pointer की बात करते हैं तो क्या होता है, Pointer एक वेरिएबल होता है सिंपल सा, इसको हम कई बार रिपीट कर चुके हैं। और Function क्या होता है, Function क्या होता है, call by value, call by reference, यानी जैसे आप इसको कॉल करते हैं वैसे आपका Function काम करता है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, Function में हमें वैल्यू पास करनी है, वो भी Pointer की हेल्प से। सबसे पहले हमें करना क्या होगा, सबसे पहले हम हेडर फाइल को डिक्लेयर करते हैं यहाँ से, हैश इंक्लूड, उसके बाद स्ट्रीम हेडर फाइल लेते हैं। फिर हम क्या लेते हैं, यूजिंग नेम स्पेस एसटीडी यहाँ से। उसके बाद हम क्या लेते हैं, फिर हम डायरेक्टली मेन Function लेते हैं, लेकिन हम यहाँ पर Function सबसे पहले क्रिएट करेंगे। तो यहाँ से Function हम लेते हैं इंटीजर टाइप का, कुछ ना कुछ ये वैल्यू रिटर्न करेगा। उसके बाद हम क्या लेते हैं, जो Function नेम बनाते हैं, फन नेम का यहाँ पर Function नेम बना लेते हैं और इसका ये क्राइटेरिया होगा। उसके बाद हम क्या करते हैं, जब भी किसी भी कोड की या फिर किसी भी प्रोग्राम की बात होती है तो वहाँ पे जब भी हमारा कोड एग्जीक्यूट होता है, यानी रन टाइम में जो कंपाइलर होता है सबसे पहले वो क्या ढूंढता है, मेन Function को ढूंढता है, यानी मेन Function को सर्च करता है कि आपके पूरे प्रोग्राम में जो मेन Function है वो कहाँ पर है। वहीं से क्या होता है, प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है। विदाउट मेन Function के आप क्या नहीं कर सकते हैं, प्रोग्राम को कंपाइल नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हमारा कंपाइलर सबसे पहले मेन Function को ही देखता है। इसके बाद हम देखते हैं, सबसे पहले मेन Function बनाते हैं, इंट मेन Function को बना लिया यहाँ से। फिर उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम एक वैल्यू लेते हैं, इंटीजर टाइप की हम वैल्यू लेते हैं। इंटीजर टाइप की वैल्यू हमने ले लिया और वैल्यू हमने क्या ले लिया यहाँ से, मान लीजिए हमने v equal ले लिया टेन। उसके बाद अब जैसे यहाँ से हमने एक वैल्यू लिया तो इसका अपना कुछ एड्रेस होगा। एड्रेस क्या होगा, मान लीजिए ये क्या है हमारा, ये बी नेम का वेरिएबल है और इसका एड्रेस क्या है यहाँ पर, जो एड्रेस है मान लीजिए टू हंड्रेड, इसका क्या हो गया यहाँ से एड्रेस हो गया। और उसके बाद इसके अंदर जो वैल्यू है, वैल्यू क्या है, टेन है। यहाँ पर टेन वैल्यू हमने इसके अंदर क्या कर दिया है, पास कर दिया है। मेमोरी में ये कहीं पर क्या हो रहा होगा, एलोकेट कर हो रहा होगा। उसके बाद क्या हुआ, इसके बाद हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम क्या करते हैं, Function को कॉल करते हैं और Function को कॉल करेंगे जिसके अंदर हम value as a reference pass कर रहे होंगे। वैल्यू क्या पास करेंगे हम, Function के अंदर वैल्यू पास करेंगे, वो भी pointer की हेल्प से। कैसे करते हैं इसको हम देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ से Function को अपने कॉल करते हैं। फन Function, जो भी आपने Function नेम बनाया है, यहाँ से ये Function नेम हो गया, उसी नेम से आपको क्या करना होगा, इसको कॉल करना होगा। कॉल करते हैं तो कॉलिंग टाइम पे हमें इसमें क्या करना होगा, वैल्यू पास करना होगा। या तो आप कुछ वैल्यू पास करें तब ये वैल्यू आपको रिटर्न में मिलेगी, नहीं तो हम यहाँ से क्या करना चाहते हैं, हम pointer की हेल्प से, pointer की हेल्प से वैल्यू पास करना चाहते हैं। तो जो pointer होता है, मान लीजिए हमने यहाँ पर एक pointer डिक्लेयर कर लिया, यानी इस Function में pointer बना लिया, जो कि हमारा pointer भी इंटीजर टाइप का होगा, क्योंकि हमारा जो यहाँ पर एक नॉर्मल वेरिएबल है वो भी इंटीजर टाइप का है। और ये pointer पीटीआर हमने यहाँ पर ले लिया, पीटीआर नेम का, इसको थोड़ा अच्छे से करते हैं, पीटीआर नेम का हमने pointer ले लिया। अब ये जो pointer है, यहाँ से pointer एज अ वैल्यू लेगा, यानी कि वैल्यू pointer ले लिया हमने। इसके बाद क्या करेंगे, जब भी जो हमारा pointer होता है वो क्या करता है, अगर आप Function के अंदर इसको पास कर रखे हैं, लेकिन हमारा pointer होता है वो किसी भी वेरिएबल के सिर्फ एड्रेस को होल्ड करके रखता है, वैल्यू को नहीं लेगा, क्योंकि आप वैल्यू नहीं पास कर सकते हैं pointer में, डायरेक्ट आपको उसका एड्रेस पास करना होगा। जिसके लिए हमें इस फन Function को जब हम कॉल कर रहे हैं तो इस कंडीशन पे हमें क्या करना होगा, सिंपली सा बी का जो एड्रेस है उसको पास कर देना होगा। बी का एड्रेस पास करेंगे, ये इसको हम क्या बोलते हैं, Function कॉल, यानी कि यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, Function कॉल कर रहे हैं, यानी कि ये जो Function है इसके जरिए हम क्या कर रहे हैं, इस Function में क्या कर रहे हैं, एज अ रेफरेंस हम क्या पास कर रहे हैं, वैल्यू पास कर रहे हैं जो भी वी के अंदर है। यहाँ पर वैल्यू ना पास करके हम डायरेक्टली क्या पास करते हैं, इसकी कॉपी जा रही है यहाँ पे, इसका एड्रेस पास कर रहे हैं। अब उस एड्रेस के अंदर यानी जो यहाँ पर हमने क्या बना रखा है, उसके बाद यहाँ से हम सिंपली सा सी आउट Function की हेल्प से क्या प्रिंट करेंगे, बी को प्रिंट करेंगे यहाँ से, और यहाँ से हम रिटर्न कर देंगे। रिटर्न क्या होगा, बी की वैल्यू जो होगी वो रिटर्न हो जाएगी। जब हमने यहाँ पर Function बनाया तो यहाँ पर जो Function बना, यानी कि सिंपल सा अगर हम देखें तो यहाँ पर क्या बना रखे हमने, एक Function बना रखा है। जो Function है इसका भी अपना कुछ एड्रेस होगा, यानी यहाँ से ये मान लीजिए ये पूरी मेमोरी होगी बड़ी सी, और इसके अंदर यहाँ पर Function के लिए क्या दी गई है, मेमोरी एलोकेट कर दी गई है। और इसके अंदर क्या हम स्टोर कर रहे हैं, ये pointer हमने पीटीआर का बना लिया, यानी pointer वेरिएबल इसका जो वो हो गया नेम, यहाँ से पीटीआर हो गया। उसके अंदर हम यहाँ पर किसका एड्रेस पास कर रहे हैं, जो हमारा बी का एड्रेस है यानी 200, इसको हम पास कर रहे हैं। तो यहाँ पर एड्रेस होल्ड हो रहा है, 200 एड्रेस हमने क्या कर दिया है, इस pointer वेरिएबल में पास कर दिया है। अब इस एड्रेस के अंदर क्या वैल्यू है, वैल्यू जो है वो 10 है। तो ये वैल्यू हम किस किसकी हेल्प से लेते हैं, यहाँ से जो हमने एड्रेस ऑफ ऑपरेटर ये होता है हमारा वैल्यू ऑफ ऑपरेटर जो है वो ये वाला है, यानी कि इसकी हेल्प से हम क्या करेंगे, उसके अंदर जो भी वैल्यू है उसको हम एक्सेस करेंगे। तो यहाँ से हमने ये देख लिया फन, फन नेम का जो Function था उसका मेमोरी में जगह मिली जिसका नेम हमने पीटीआर Pointer बना रखा है। Pointer एज अ एड्रेस होता है उसको होल्ड करके रखता है। एड्रेस क्या है हमारा, जो भी बी का एड्रेस था वो इसमें पास हो गया Pointer की हेल्प से। उसके बाद जो रिटर्न करेगा वो रिटर्न क्या करेगा, यहाँ से अगर हम क्या करना चाहते हैं तो यहाँ से जो वैल्यू थी इसमें टेन थी, ये टेन तो पास हो गई है, लेकिन हम चाहते हैं कि इसकी वैल्यू इंक्रीज होकर के हमें प्रिंट में मिले। मान लीजिए हम चाहते हैं कि इसमें हम कुछ ऐड करना चाहते हैं, तो यहाँ से हमें क्या करना होगा, सिंपली सा पीटीआर जो हमारा Pointer है इसमें हम क्या कर देंगे, Pointer में वैल्यू जो है इसकी ऐड कर देंगे। जितनी भी आप ऐड करना चाहते हैं उतनी आप सिंपली सा ऐड कर सकते हैं। यहाँ से टेन अगर मैंने ऐड कर दिया तो जो वैल्यू हो जाएगी, अब जो इस एड्रेस में वैल्यू टेन थी वो क्या हो जाएगी, यहाँ पर, यहाँ पर पीटीआर यानी जो Pointer था इसकी वैल्यू क्या थी, यहाँ पर इस एड्रेस में टेन थी, तो टेन प्लस टेन क्या हो जाएगी, यहाँ पर ट्वेंटी हो जाएगी। अगर यहीं पर हम टेन ना करके क्या कर देते हैं, हंड्रेड कर देते हैं, तो हंड्रेड ऐड हो जाएगी। यहाँ पर टेन थी पहले इसकी वैल्यू जो हमने Pointer में पास किया है टेन थी, अब टेन प्लस क्या हो जाएगा, टेन प्लस हंड्रेड कर देंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन हंड्रेड टेन हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका क्या होगा, यही रिटर्न कर देगा और जो हमें यहाँ से रिटर्न में मिलेगा वो क्या मिलेगा, वन हंड्रेड टेन मिलेगा। यहाँ से ये वैल्यू हमें रिटर्न में मिलेगी। इसको हम सिंपल सा क्या करते हैं, प्रोग्राम करके देखते हैं, फिर देखते हैं किस प्रकार से वैल्यू हमें रिटर्न में मिल रही है। तो इसके लिए सिंपल सा हमें करना क्या होगा, सबसे पहले हेडर फाइल को सेम कोड को हम क्या करते हैं यहाँ पर लिखते हैं, हैश इंक्लूड, उसके बाद आई स्ट्रीम, फिर हम लेते हैं यहाँ से using name space S T D. फिर हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें Function नेम बनाना है। Function क्या होगा हमारा, इंटीजर टाइप का होगा। यहाँ से लेते हैं इंटीजर फन नेम का हमने एक Function बना लिया और इसमें हमने क्या पास कर दिया, इंट, उसके बाद एक Pointer पीटीआर नेम का बना लिया। उसके बाद हमने यहाँ से क्या कर दिया, सिंपली सा सबसे पहले मेन Function को हम बनाते हैं, इंट मेन Function को डिक्लेयर किया। फिर हमने एक क्या ले लिया, वेरिएबल बी इक्वल जिसकी वैल्यू हमने टेन दे दी। उसके बाद हमने क्या कर लिया, इस Function को कॉल कर लिया। इसमें वैल्यू हम एज अ रेफरेंस पास कर रहे होंगे, जो वैल्यू पास नहीं होगी क्योंकि जो हमारा Pointer होता है वो एड्रेस को होल्ड करता है। तो यहाँ पर हमें बी का एड्रेस पास करना होगा। एड्रेस ऑफ ऑपरेटर की हेल्प से, वेरिएबल की हेल्प से हमने यहाँ से क्या कर दिया, एड्रेस को पास कर दिया। ये क्या होता है हमारा Function कॉल। यहाँ से हमने क्या किया, Function को कॉल किया। उसके बाद हम क्या कर देंगे, यहाँ से हम बी को प्रिंट कर देंगे और यहाँ से हमने क्या कर दिया, रिटर्न जीरो कर दिया। और यहाँ पर अगर हम क्या करते हैं, इसको हम सेव करके रन करते हैं अगर, तो आप देख सकते हैं क्या वैल्यू हमें प्रिंट में मिल रही है। सिंपली सा टेन ही प्रिंट में मिल रहा है। इससे क्या होगा कि आपने बी को प्रिंट, बी को ही लिया है तो बी में सिंपल सा टेन प्रिंट हो रहा है। लेकिन अगर हम यहाँ पर Pointer में कुछ भी चेंज अप करते हैं, अगर हम क्या चाहते हैं, Pointer पीटीआर इक्वल, अगर हम चाहते हैं यहाँ से पीटीआर उसके बाद ये वैल्यू ऑफ ऑपरेटर होता है जो कि क्या करता है, जो भी आपके एड्रेस के अंदर जो भी वैल्यू है इस Pointer में, एड्रेस में, उस वैल्यू को क्या करता है, होल्ड करता है। उसके बाद इसमें हमने प्लस कर दिया, मान लीजिए यहाँ से हंड्रेड प्लस कर दिया, तो Pointer जो हमारा है नॉर्मल उसकी वैल्यू क्या है हमारी टेन है। टेन प्लस अगर हंड्रेड करेंगे तो वन हंड्रेड क्या आ जाएगा हमारा, टेन आ जाएगा। तो यहाँ से ये आंसर हमें रिटर्न में मिलना चाहिए, जो कि हमें एक्चुअल वही आंसर क्या हो रहा है, रिटर्न में मिल रहा है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से हम Pointer की हेल्प से Function के अंदर वैल्यू को पास करते हैं। यहाँ से आप इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट जो भी, अगर हम यहाँ से वैल्यू डिक्रीज करते हैं तो देखते हैं क्या रिटर्न में आता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नेगेटिव में वैल्यू 90 आ रही है। तो यहाँ से आप कुछ भी कर सकते हैं, चाहे इंक्रीमेंट करना हो या डिक्रीमेंट करना हो। तो ये था आज का हमारा सिंपल सा टॉपिक, जो कि क्या था, Pointer and function, यानी जो Pointer होता है वो Function के साथ किस प्रकार से बिहेव करता है। I hope दोस्तों अगर आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के पास शेयर करना।